आगे बढ़ने से पहले देखते हैं नगर की प्रमुखल चले राष्ट-पिता महत्मा गांधी की जुइनती के उपलक्ष में प्रधानमंत्रि नरिन्मोदी द्वारा स्वच्चत अभ्यान चलाया जाने के आवान करने के बाद कश्मीर से लेकर कन्यकुमाई तक एक दिन एक घंटा स्वचिता अभ्यान चला कर देश की जनता निद्या स्वचिता का संदेश शहर विधायक चेतने काशप ने भी स्वचिता अभ्यान चला कर शहर की जनता को स्वचिता के प्रती किया चागरू शाने मालवा प्रदेश ही नहीं देश का गोरो स्वर्ण नगरी रतलाम को पुनहा लोटाएंगे उसका खोया वेभव शहर विधायक ने अपना संकल्प दोराया अभी तो मुक्य द्वार का क्या जिन्नों द्वार आने वाले समय में महलवाड़े का भी करेंगे कायकल रतलाम को बनाएंगे नगर से महानगर स्वेच्चिक रक्तदान दिवस के आउसर पर रतन पूरी के रतन समाच से भी गोविन काकानी ने किया थेले सिमय वर्सिकल सेल से पिडिक बच्चों के लिए सोवी बार रक्तदान सेवा की ऐसी मिसाल और कहां यशश्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेतरतों में देश ने कई एक से बढ़कर एक उपलब्ध्या हासिल की है चांद से लेकर सूरज तक की दूरी नापने में भारत ने सफलता प्राप्त की है वही विदेशों में भी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रतों में भारत देश का मान बड़ा है ऐसे देश के यशश्वे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का जन्म दीन भाजपा संगटन सेवा सप्ता के रूप में मना रहा है जिसके अंतरगत संगटन द्वारा कई प्रकार की विभिन सामजिक एवं धार्मिक आयोजन कर रहा है कारिक्रमों की इसी कड़ी में आज पूरे देश भर में स्वच्चता के नाम पर कश्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक एक तारिक एक घंटा का स्वच्चता अभ्यान चला कर देश के यशश्वी प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी के नेतरतु में देश के उजवल भविश्य की क की जनता से आवान करते हुए कहा गया था कि इस बार शर्दाजली नहीं सफाइन जली देते हुए पूरे देश में सवच्छता का संदेश देते हुए महात्मा गांधी के सवच्छ भारत का निर्मान करना है। परिसर शेत्र में शहर विधायक चेतनिकाशव के नेत्रतों में सवच्छता अभ्यान चलाया गया। अभ्यान से पूर्व शाहर विदायक चेतन इकाशव ने उपस्तित बच्चों व अभ्यान में शामिल लोगों से आवन किया कि स्वचिता की आदत बच्चपन से होनी चाहिए और हमको स्वचिता की आदत डालना होगी तब ही हम स्वचिता के सार स्वस्त भारत का निर्मान कर पाएंगे दीरे दीरे पूरे देश में बने इसके उपर और अब जो वर्दमान में पर्यावरण से लेकर के सच्छता की समस्या है बढ़ते सहरी करण वाधुनी करण में जो बड़ी है तब हुमारे देश के प्रजान में दिन अरेज मोजी जी ने इसे एक आंदोलन का रूप किया है राजनेता वही होते हैं जो समाज के मुद्दों को समाज के अंदर प्राप्त समस्या है उन समस्याओं को एक समाजिक मुद्दा बनाए को कि शाशन की प्रक्रियानी होना चाहिए आज हम सम आपके भी नेता लोग भी है हमारे नए विभ्यारती भी है वापोर जिल में जो बात कहीं है यह बात आप समझ लें जो विचार में लेता है कि एक एक व्यक्ति अगर तयार नहीं होगा शकता है जैंज आगुष्टा की आज आप और हम सब एकतर हुए हैं यह प्रण लेकर के जाएं कि सवच्छता के ब्रति हम घर से लेकर के सार्वजन किस्थानों तक सब के सदेक रहेंगे एवं हमारे जेश के ब्रण नंति नरेज मोदी जी का जो सपना है उस सपन में हर नागरी सवच्छता में लगे बही गुजरात के भावनगर से आयप पूर्व गुजरात भाजप्रा प्रदेश अध्यक्ष विधायक जीतु भाई भागानी ने उपस्ति जन को सवचिता की शपत दिलवाई अपने घर्षिक का पयोग नहीं करेंगे पुलेचिन प्रतिबंद का पूरा पारण करेंगे दूसरों को भी इसके लिए रोकेंगे खुले में शॉच ना खुद करेंगे नहीं किसी दूसरे को करने देंगे ततपश्चा शहर विदायक चेतने काश्यक जन अभियान प्रभारी प्रदिपांडे महापोर निगमध्यक्ष श्रीमती मनीशा मनोश्चर्मा प्रदिपुपाध्धाय निर्मल कटारिया के साथ अन्नी भाजपन नेताओं ने सफाई अभियान चलाकर स्वच्छता का संद शहर की एतिहासिक धरोहर राजमहल के मुख्य द्वार का जिर्णो धार होने के बाद विदायक चेतने काश्यक और महापोर्ण ने गंडमानी जनों की उपस्तिती में समारो पुर्वक लोकारपंड किया इसावसर पर भाव्य आतिशबाजी हुई और राजमहल का मुख्य द्वार रोश्णी से जगमगा उठा द्वार पर आकरशक विद्व सज्जा का कारी इपका फाउंडेशन मुंबई द्वारा किया गया है सोंदरीकरण के इस कार्य में एक करोड साथ लाख रुपए की राशी खर्च की गई इसमें 40 लाख विदायक नीधी 51 लाख रुपए नगर निगमोर करीब 17 लाख रुपए इपका फाउंडेशन द्वारा विद्व सज्जा के लिए दिये गए कारिकरम के दोरान विबिन संस्थाओ द्वारा विदायक चेतने काश्रफ का भिनंदन किया गया इस आउसर पर शहर विदाइक चेतने काशिव ने कहा कि जिस प्रकार से राज महल के द्वार का वेभव लोटा है ऐसे ही अगले चरण में अब महल का भी वेभव लाएंगे यदि भविश्य का निर्मान करना है तो हमें अपनी धरोहरों को संभालना पड़ेगा राज महल का मुख्यद्वार एक प्रतिक है हमारा सोभाग है कि प्रधार मंतरी श्री नरेन मोदी जी ने रतलाम में 460 करोड से अधिक लागत के मेगा इंडस्ट्रियल पार्क की आधर शिरा रखी है अब रतलाम के विकास की गती को कोई नहीं रोक सकता राज महल के द्वार के सामने की ओर बन रहा गोल्ड कॉंपलेक्स भी देश और दुनिया के नक्षे पर होगा इसे रतलाम के स्वर्ण वेवसाय को एक नहीं पहचान मिलेगी रतलाम को देश और दुनिया का सर्वश्रेष्ट व्यापारिक और ओधवी केंदर बनाएंगे विकास का खाका हमने तयार कर दिया है जब हम हमारी संस्कृति को देखते हैं हमारे इतियास को देखते हैं तब हमें निश्चित्य सोचना पड़ता है कि हमारी धरोहर क्या है हमारा इतियास क्या है और तब ही उससे हम नए भविश्य का हम निर्मान कर सकते हैं भविश्य का निर्मान करना है तो हमें अपनी धरोहर को भी देखना पड़ेगा जो राज महल का मुख्य द्वार यह एक प्रतीक है यह अंत नहीं है मैं आप लोगों को यह बाद इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि जब इस अपना मौसर समिती के समारों में जो मैंने उल्लेक करा था के संपूर्ण राज महल को हम पुना उसके उसी पुरने विभोव के साथ में पुरा इस्थापित करेंगे और आज भी मैं उस बात के लिए संकल बित हूँ कारिकर्म के दोरान विधाय के वं महापोर के साथ निगम अध्यक्षा मनीशा मनुश्यर्मा इपका के दिनेश सियाल मनुहर पोर्वाल प्रेम उपाध्याय भाजपा निता कनेया लाल मोरिय प्रदेश कारे समिती सदस्य निमीश व्यास जीला महामंतरी प्रदिफ उपाध्याय आदी भाजपा सदस्य उपस्तित रहे झाल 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 चिकिसा के शेत्र में भारतवर्स तेजी से बहुत आगे बढ़ रहा है डीजिटल से डीजिटल आपरेशन भी अब देश में ही अनेक शेहरों में किये जा रहे है जिसमें रक्त की बहुत आविशक्ता लगती है और यह कमी बढ़ती जा रही है इसे दूर करने के लिए अधिक से अधिक स्वेचक रक्तदान के लिए प्रतेक समाज इस्तर पर रक्तदान शिविर लगाने संस्था के माध्यम से इस्कुल कॉलेज, उध्योग बेंक, नीजी वसरकारी संस्थान, धार्मिक संस्थाय, साल में एक या दो रक्तदान शिविर लगाकर नए नए रक्तदाताओं को तयार कर सकती है उक्तबात समाज से वी रतलाम रत्न से समानित गोविन काकानी ने अपने सोवी बार रक्तदान करते हुए कही समाज से वी गोविन काकानी ने कहा कि जिस प्रकार शरीर के लिए ताजी हवा, ताजा भोजन, शरी के लिए अच्छा होता है ठीक उसी प्रकार नया रक्त भी शरीर के लिए स्वास्ति वर्धक होता है मुझे सो बार रक्तदान करने का अवसर जिन भी बीमार मरीजों ने दिया मैं उनका रदय से आभारी हूँ क्योंकि उन्ही के कारण मेरे शरीर में नया रक्त बनता गया और शरीर को स्वास्ति रक्ते हुए आत्यधिक उर्जा प्रदान करता गया स्वेचिक रक्तदान को गती प्रदान करने के लिए जागरती संबुधन कारिशालाए प्रचार सामग्रिया आदिस संस्थाओं के माध्यम से आम जंता तक दी जानी चाहिए जिससे लोगों के मन का डर भ्रांती और प्रश्णों का समाधान किया जा सकता है थेले सिम्या मुक्त बद्यप्रदेश की कारेशाला और उसमे थेले सिम्या के बच्चों के लिए ये मेरा सोवा रक्तदान है मारवडी प्रजापती समाज द्वारा साथ दिवसी श्रीमत भागवत कता का आउजन किया जा रहा था जिसका समापन प्रजापती नरसी मंदिर पर हुआ पंडी श्री चंद शेकर जोशी के द्वारा समाज जनों को कता का संगित में रस्पान कराया समापन पक्ष श्रीमत भागवत पोथी की आरती सभी समाज जनों द्वारा की गई कता में समाज के अनेक महानु भाव ने भाग लिया जिसमें प्रकाश वरांधना, ट्रस्ट सची परमानन्द मंगरोला, बसुदेव मंगरोला, महेश चंदवाडिया, राश्रपती पुरुसकार प्राप्त तेजराम घोडेला, हुकुम चंद पटेल, जगदिश चंदराव लिया, राधेशाम घोडेला, निशूल क सामयक विवास समेलन के अध्यक्ष बद्रिलाल घोडेला आधी उपस्तित रहे आज के लिए बस नहीं तब फिल्म मुलाकात होगी नई सुर्क्यों के साथ, तब तक लिए नमसकार राष्ट पिता महत्मा गांधी की जोईंति के उप्लक्ष में प्रधानमंत्री नरिन मोधी द्वारा स्वच्चत अभ्यान चलाया जाने के आवान करने के बाद कश्मीर से लेकर कन्यकुमाई तक एक दिन एक घंटा स्वचिता अभ्यान चला कर देश की जनता निद्या स्वचिता का संदेश शहर विधायक चेतने काशप ने भी स्वचिता अभ्यान चला कर शहर की जनता को स्वचिता के प्रती किया जागरू शाने मालवा प्रदेश ही नहीं देश का गोरव स्वर्ण नगरी रतलाम को पुनहा लोटाएंगे उसका खोया वेभव शहर विधायक ने अपना संकल्प दोराया अभी तो मुख्य द्वार का क्या जिन्नो द्वार आने वाले समय में महलवाड़े का भी करेंगे कायकल रतलाम को बनाएंगे नगर से महानगर स्वेचिक रक्तदान दिवस के आउसर पर रतन पूरी के रतन समाच से भी कोविन काकानी ने किया थेले सिमय वर्सिकल सेल से पिडित बच्चों के लिए सोवी बार रक्तदान सेवा की ऐसी मिसाल और कहां झाल